समीकरणों के हल। अलग-अलग संदर्भों में बने समीकरणों से जवाब कैसे जानें? समीकरणों से जवाब जानने हेतु उन्हें हल किया जाता है। समीकरणों को हल करने के अलग-अलग तरीके हैं। हम यहाँ कुछ तरीकों को जानेंगे। आलेखी विधि। आपने निर्देशांक ज्यामिति या ग्राफ में दो चरों वाले समीकरणों को ग्राफ में प्रदर्शित करना सीख लिया है। हम अलग-अलग संदर्भों से बने समीकरणों को भी ग्राफ पर दर्शा सकते हैं और उनके हल के बारे में जान सकते हैं। अब हम हिरण और सारस के पैरों के संबंध पर बने समीकरण और उनकी आँखों के संबंध पर बने समीकरण को ग्राफ पर दर्शाकर देखते हैं कि उनके हल कैसे प्राप्त हो रहे हैं। उदाहरण तीन में सारस और हिरण के पैरों के संबंध पर जो समीकरण हमें प्राप्त हुआ था, वह समीकरण है चार एक्स धन दो वाई बराबर एक सौ अस्सी, क्योंकि कुल पैरों की संख्या 180 है और हिरण के चार पैर होते हैं और सारस के दो, इसलिए समीकरण बना चार एक्स धन दो वाई बराबर एक सौ अस्सी। चलिए इस समीकरण के लिए हम एक सारणी बनाते हैं। तो सबसे पहले इस समीकरण को हम थोड़ा सा हल कर लेते हैं। इसे लिख सकते हैं 180 ऋण चार एक्स के रूप में। उसके बाद हम लिख सकते हैं y बराबर 180 ऋण चार एक्स पूरे के बटे दो और हल करने पर y का मान मिलेगा नब्बे ऋण दो एक्स। Y बराबर नब्बे ऋण दो एक्स, यह जो हमें संबंध मिला है, इसमें यदि हम x के अलग-अलग मान रखते जाएँगे तो हमें उसके संगत y के अलग-अलग मान प्राप्त होंगे। इसी से हम एक सारणी बना सकते हैं। यहाँ हम x के जो मान रखेंगे उन्हें लिखेंगे और उन मानों को रखने से y के जो संगत मान प्राप्त होंगे उन्हें हम यहाँ पर लिखेंगे और इस सारणी का प्रयोग करके हम ग्राफ बना सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले x का मान 10 रखकर देखते हैं। सही से समीकरण एक ले लें और फिर हम कहेंगे कि समीकरण एक में x बराबर 10 रखने पर, चलिए हल करके देख लेते हैं हम कितना मिलता है। Y बराबर नब्बे ऋण दो गुणित दस, यानी आपको मिलेगा नब्बे ऋण बीस, तो y कितना हो गया सत्तर। इस मान को अब हमें यहाँ रखना है। x बराबर हमने कितना रखा दस। देखिए इससे मिला उसके संगत हमें y का मान सत्तर। बिल्कुल इसी प्रकार हम आगे देखते हैं।
समीकरण एक से y और x में जो संबंध हमें प्राप्त हुआ है, वह है y बराबर नब्बे ऋण दो एक्स। इसे हमने समीकरण एक माना है। अब इसमें हम समीकरण एक में फिर से x का मान हम 20 रख रहे हैं। चलिए पहले यहाँ लिख दें कि हमने x का मान 20 रखा है। अब देखते हैं कि इसके संगत y का क्या मान मिलता है। तो y बराबर नब्बे ऋण दो गुणित बीस, क्या मिलेगा? नब्बे ऋण चालीस, यानी कि y का मान होगा पचास। तो इसके संगत हम यहाँ लिख सकते हैं पचास। बिल्कुल इसी प्रकार प्रक्रिया को दोहराते जाएं। X बराबर तीस रखने पर y बराबर नब्बे ऋण दो गुणित तीस, तो y बराबर कितना हो गया? नब्बे ऋण साठ, यानी कि y बराबर तीस। तो यहाँ देखिए आपने रखा x का मान तीस, तो y का मान भी यहाँ मिला है तीस। एक और एंट्री ले लेते हैं हम, x बराबर हम चालीस रख देते हैं। X बराबर चालीस रखने पर y बराबर नब्बे ऋण दो गुणित चालीस, और उससे हमें मिलेगा y बराबर, ये चालीस दूनी अस्सी हो रहा है तो नब्बे में से अस्सी घटा देंगे तो y का मान मिलेगा दस। तो हमने रखा x का मान चालीस, तो y का मान मिल गया दस। अब हमें जो सारणी प्राप्त हुई है इससे हम आलेख बना सकते हैं। इसका आलेख आप देख सकते हैं। चलिए अब हम हिरण और सारस के आंखों पर जो संबंध से समीकरण बन रहा है उसको देखते हैं। सारस की आंखें भी दो और हिरण की भी दो, और कुल आंखों की संख्या 120। तो समीकरण क्या बनेगा? दो एक्स धन दो वाई बराबर एक सौ बीस। बिल्कुल पहले की प्रक्रिया जैसे हम इसमें संबंध x और y में इस प्रकार स्थापित करेंगे कि हम लिख सकते हैं दो वाई बराबर एक सौ बीस ऋण दो एक्स और y बराबर हो जाएगा एक सौ बीस ऋण दो एक्स बटे दो, जिससे मिलेगा y बराबर साठ ऋण x। इसे हम समीकरण दो मान लेते हैं। अब फिर से x के अलग-अलग मान रखने से उसके संगत हमें y के अलग-अलग मान प्राप्त होंगे, जिन्हें हम सारणी में नोट करते जाएंगे और इससे दूसरा आलेख प्राप्त करेंगे। तो समीकरण दो में x का मान यहाँ भी हम 10 रख लेते हैं, पहले 10 ही ले लेते हैं। 10 रखने पर आप x के कुछ भी मान रख सकते हैं, पर हम कोशिश ये करते हैं कि हम ऐसे मान रखें जिससे गणना करना आसान हो।
तो y बराबर साठ ऋण दस, यहाँ आपको मिलेगा y का मान पचास। तो x का मान दस रखने पर हमें उसके संगत y का मान पचास मिला है। इसकी एंट्री हम कर लें। सारणी में x बराबर दस रखने पर y का मान मिला है पचास। फिर से समीकरण दो में x बराबर बीस रख लेते हैं। इसमें कितना मिलेगा? Y बराबर साठ ऋण बीस, यानी कि y बराबर चालीस। हर बार दस, बीस जो भी आप मान रखेंगे उतना साठ में से कम होता जाएगा। तो x का मान ये कितना हो गया? बीस, उसको रखने से y मिला है चालीस। चलिए आगे देखते हैं। हमें जो संबंध मिला था y और x के बीच में वो है y बराबर साठ ऋण x। इसमें ये समीकरण दो हमने लिया हुआ है। तो चलिए समीकरण दो में अब हम x का मान तीस रखते हैं। Y बराबर साठ ऋण x के स्थान पर तीस, यानी y का मान भी हो गया तीस। तो x बराबर तीस लेने पर y भी हमें मिला तीस। अंत में एक और एंट्री ले लेते हैं हम। समीकरण दो में x बराबर चालीस रखने पर कम से कम हमें तीन बिंदु लेने ही चाहिए, तीन बिंदुओं के निर्देशांक हमें चाहिए किसी भी आलेख को बनाने के लिए। आप उससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। Y बराबर साठ ऋण चालीस, तो y का मान हो गया बीस। X का मान चालीस रखने पर हमें y का मान मिला है बीस। तो अब हम इसका आलेख देखेंगे। आलेख खींचने पर हमने पाया कि जो दो रेखाएं हमें मिली उन दोनों रेखाओं का कटान बिंदु तीस तीस है। तो यही हिरण और सारस पक्षियों की संख्या भी है जो हमारे द्वारा पूर्व में निकाली गई है। करके देखें। आप x धन y बराबर आठ व x बराबर तीन y को ग्राफ पर दर्शाकर हल निकालें।